पूर्वी चंपारण जिले में घोड़ा सहन के भारत नेपाली सीमावर्ती क्षेत्र में जमुनिया एसएसबी के जवानों ने बड़ी कार्रवाई की है, जहां भारत नेपाल सीमा पर स्थित लक्ष्मीनिया टोला में वाहन चेकिंग के दौरान बारह लाख अठारह हजार नेपाली रुपए के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है।
निकालो टेबल रख, टेबल मंगा लो। सर।
मौके से बाइक और एक कीमती मोबाइल को भी जब्त किया गया है। एसएसबी कतरी बटालियन के प्रभारी कमांडेंट दिव्य रंजन सिंह के द्वारा पकड़े गए युवक की पहचान कुंडवा चैनपुर थाना क्षेत्र के महगुआ निवासी अभिषेक कुमार जायसवाल के रूप में की गई है। एसएसबी के अधिकारियों ने बताया है कि पकड़े गए युवक से कैंप में रख आवश्यक पूछताछ की जा रही है। आखिर किस उद्देश्य से नेपाली रुपए की खेप को भारत से नेपाल ले जाया जा रहा था और अन्य कई बिंदुओं पर पूछताछ चल रही है। पंजाब केसरी टीवी के लिए मोतिहारी से राजीव रंजन की रिपोर्ट।